पिपावनी शब्द सुनते ही हर किसी के चहर पर एक रौना का जाती है क्योंकि इस शब्द से पिपकों के जग्मगाने का आभास होता है बच्चे तो विशेश कर पिपावली के नाम से ही पटाकों मिठाईयों और नई कपड़ों को लेकर अपने मन में न जाने कितनी योजनाएं बना डालते है पिप से उजाला फैलता है और उजाला किसे पसंद नहीं कोई भी अंधेरे में रहना नहीं चाहता दिपावली, धन, वैभाव, सत्य, स्नेह और सोहात के उजालों को फैलाने वाला भारत वर्ष का प्रमुक्ते वहार है यह अश्विन चंद्रमास के अंतिंदिन यानि अमावस को मनाया जाता है इससे संदंधित अने कथाएं जिन में से कुछ का यहां गान किया जा रहा है प्रथम कथा भगवान श्री राम की है तो आईए सुनिये और आनंद उठाईए जै जै श्री राम सुनलो सुनलो कथा दिपावली की जगमगाती हुई गाव और गली की राम जी के आयोध्या में आगमन की और नरका सुर के वधरा जावली की सुनलो सुनलो कथा दिपावली की जगमगाती हुई गाव और गली की राम जी के आयोध्या में आगमन की और नरका सुर के वधरा जावली की दाम जीवन से लोट रहे थे देव तकर्त जै जैकार पुश्पक से उतरे जो आयोध्यार नगरी हो गई बली बली हार पासी आयोध्यार ती हर शाये दुलहन कर दी रजधानी रंग विरंगे फूलो से नगरी कर दी धानी धानी राम प्रभु जब देखेंगे तो धन दौलत मिल जाएगी मुस्काएंगे तो मन की हर एक कली कली खिल जाएगी छट जाए सब दुख की बदली बस जाए मन में खुशी उजली सुनलो सुनलो कथा दी पावली की सुनलो सुनलो कथा दी पावली की जगम गाती हुई गाव और गली की सर्यों में सी अराम नहाए और पधार महल सभी धड़कन सब की तेज बहुत थी लाक गुनी थी हल चल भी संग लखन और जाम वन्त थे वानर सेना और हनुमान पगपग पर मोती विखरे थे प्रभुजी का करने सम्मान पीनो माताओं ने मिलकर अपने गले लगाया था राम लक्ष मन को जी भर के आचल में दुलराया था तीप जलाकर नगर वासियों ने धूम मचा दी थी श्री रॉम के अभिशेक की सब तैयारी भी कर ली राम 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 जे राम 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 जे राम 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 सुनलो सुनलो कथा दी पावली की सुन लो सुन लो कथा बीपावले की जगमा गाती हुई गाव और गले की आखुशी के दीप जलाए राम क्रपा को अपनाए हारे ना अन्याय के आगे कभी न दुख से धब राए सहे राम ने लाखों दुख पर रावण का वद कर आए फैर शांति सैयम जैसे गुण थे प्रभु ने अपनाए आदर शो पर राम के चल के मन का सुख मिल जाएगा संकट आए जीवन में तो कोई काम न आएगा मूरख मनवा तू ये समझ ले कौन तेरा बेगाना कौन वैसे तो भटकाने को है इस दुनिया में लाख गली सुनलो सुनलो कथा दीपावली की जगमा गाती होई गाव और गली की पीपावली के बारे में दूसरी कथा दक्षुन भारत के राज्य केरल के दैट राज्य महा बली से जुड़ी है जब राजा बली को अपनी शक्ती पे गर्व हो जाता है तो भगवान विश्णों उसका गर्व कैसे चूर चूर कर देते हैं आईय सुनों सुनों कथा अब राजा बली की जो केरल के थे राज्या भक्त प्रहलाग के पोते थे और गैत्यों के थे महराज्या वैसे तो वे भक्त बड़े थे श्री नारायन हर जी के एहन कार सर पर चड़ बैठा वे भवकार अस्पी पीके स्वर्ग से सुन्दर था उनका किर्थी थी चहुद शावड़ी राजा इंद भिहार गए थे उनमें थी इतनी शक्ती नेह प्रजा जन से करते थे देवों के परशत्र थे कोई नहीं था उनके जैसा तभी कहा ये महाबली सुनलो सुनलो कथा दीपावली की जगमा गाती हुई गाव और गली की शुक्राचारे गुरुआये फिर अशुमेद करवाने को सौयग्यों के द्वारा बल को अजर अमर करवाने को निन्यानवे जब पूरे हो गए देव सभी घबराने लगे तीनों लोक जीत ये लेगा विश्णू को बतलाने लगे विश्णू बोले डरो नहीं मैं करता हूँ अब जतन कोई राजबली निशुकास तो होगा कार्य नहीं यह कठिन कोई अपनी सीमा थोड़ के रहना यह तो है अन्याए बड़ा छल बल से या कोशल से मैं आज हराओं महबले सुन लो सुन लो कठा बीपावली की सुन लो सुन लो कथा बेपादली थी जगम गाती होई गाव और गली थी आये विश्ण बली के द्वारे वामन शिशु का रूप धरे हुए बहुत प्रसन बली भी मेरे घर पाहुन उतरे फूलों के पावड़े बिछा कर वामन का सतकार किया एक दरित्र को सचे मन से उसने अंगीकार किया बोला कहिए वामन देव मैं करूँ आपकी क्या सेवा जो भी चाहो मांग लो मुझसे दे दूँगा मैं सब अपना और मुझे कुछ चाह नहीं है प्रण एक पूरा करना है वामन बोला तीन चरण भूमी दो होगी कृपा बड़ी सुनलो सुनलो कथा बी पावली की जगम गाती होई गाव और गली की चरण बढ़ाया पहला वामन ने तो सब धरती ना पी दूसरे पग में स्वर्ग राज को थाती अपनी बना डाली चरण तीसरा रखने को ना फिर अस्थान बचा कोई राजा ने शीशागे करके कहा रखो पग आप यहीं चरण रखा राजा के सर पर हरी ने तो वह धसने लगा समझ गया वामन के रूप में हरी है तब वह कहने लगा के दो मुझको छमा प्रभूजी अब न करूँगा मैं गल्पी मुझ पर अनुकमपा हो जाए आपकी बाहू बल्की सुनलो सुनलो कथा दीपावली की जगमगाती हुई गाव और गल्की तारायन को आई दया तो बोले वर मांगो कोई बल ने कहा मुझे बस इखना ही वर्दान मिले प्रभुजी वर्ष में एक बार मैं आऊं उसने हैं प्रजा पर बरसाऊं भूले ना मुझको भी प्रजा कुछ दिन मैं संग विता पाऊं पाकर यहवर आते ही बल उत्साओं बड़ा मनाने को सभी प्रजा जन उत्त रहते ओणम की धुनगाने को हर्ष और उल्ला सित मन था तब से हर एक बरस्तेवार सब की वाच्छे किल जाती हैं जब मिलते हैं महाबली सुनलो सुनलो कथा दीपावली की जगम गाती होई गाव और गल की एक और पसिद कथा नरका सुरकी है जो डावली परव का महत को बताती है और सभी को सनमार्ग पर चलने का संदेश मी देती है नरका सुर जब मरा तो सबने घीके दिये चलाए थे फूल दिये और रंगोली से घर बाहर चमकाए थे पाट रहे थे सभी मिठाए नाचरगा कर जूमे थे भामा कृष्ण के चरणों को जुक जुक कर सबने जूमे थे नरका सुर के नाम से ही दिन नरक्चो तुर्थी कहलाया तुष्ट बैत के मर जाने को सबने उस्ताव बतलाया छोपी दिवाली का इस दिन को है बड़ा सम्मान मिला प्रथा हजारों बर्षों से ते वहार मनाने की है चली सुनलो सुनलो कथा बीपावली की जगमा गाती हुई गाव और गली की बीपावली मनाने के बहुत से अन्यकारणों में से कुछ महत्वपूर्ण घटनाएं समुद्र मन्थन के समय घटित हुई थी माता महालक्षमी का प्राकट इसी समुद्र मन्थन के द्वारा हुआ था श्रिवजी विष्पीकर देवादी देव महादेव इसी घटना के कारण बने श्रीराण श्रीकृष्ण और अन्य विभूतियों के जीवन और निर्वाण का सम्बंध भी दीपावली से अठूप है आए सुनिए सत्युग में सागर मन्थन से निकले थे अनमोल रतन अम्रत विष्व और चंद्र भी निकले निकला लक्षमी जी का धन लक्षमी जी तो स्वर्ण कलश में अम्रत लेकर आई थी शंकर जी ने विष्पी के यह सारे स्रिष्टी बचाई थी इसलिए कहलाए है वह सब देवों से देव बड़े पीपावल के उत्तों में सब एक है ना कोई छोके बड़े यही हमारे संसितार है यही हमारी संस्कृती लाथ घना हो अंधतार दीपक के आगे नहीं चली सुनलो सुनलो कथा दीपावली की जगम गाती होई गाव और गल की जगम गाती होई गाव और गल की त्रेता की दीवाली रामस लंका जीती घर संग्राम स्वागत में बाजी शहनाई गाए मंगल गान प्रजा विजे सक्त की सदा असत पे होती है यह रहे बता सब तारे धर्ती पर उत्रे रामसिया का मान किया विश्णों के अवतार का मिल के सुष्टी ने समान किया जीवन सबके बदल गए थे जोम उठे धर की अंबर सबके चेहरे लगे चमक ने हर मन की तुस्तक थी खुली सुनलो सुनलो कथा बीपावली की जगमगाती हुई गाव और गली की जगमगाती हुई गाव और गली की श्री कृष्ण की लीलाओं का युगद्वा पर है कहलाता पालिकाल में भी उनका मन संकट से ना घब राता इंद्र की पूजा वेर्थ बताई गोवरधन का मोल बहुत निधी प्रकृती की बढ़ जाए शिक्षादी अनमोल बहुत प्रथा ये अनकोट की डाली भूखा कोई सोये ना पाड और अकाल के जैसी दिपता पिर्चे आये ना मट की फोड के लीलाओं से समझाया यह थाना ने तुष्ण नीती डही दूद तशिश्यों को थी स्वस्थ बनाने की सुनलो सुनलो कथा दीपावली की जगमगाती होई गाव और गली की कृष्ण ग्रॉपदी के घर आये भाई दुझ के पावन दिन भोजन में क्या क्या मैं बनाओं पूछ रही भाई से दहन कहा कृष्ण ने कल ही मैंने छपन भोजन है पाया ना ना गंजन करके मेरा उदर बहुत है भर आया काहे को जन जट में पढ़ती खालूंगा के वल खिछडी तभी से भाईया दूझ के जन बहन बनाती हैं खिछडी कितने साधे रूप में दर्शन जीवन का बत लाते हैं किष्ण कह गए भोजन में नहीं तृप्ति भाव ना में हडली सुन लो सुन लो कथा दीपावली की जगमा गाती हुई गाव और गली की परम हंस और दयानंद ने दीवाली को त्यागे प्राण जोत परम जोती में मिलकर कलीउग का कर गई उत्थान पेव पुत्र बन कर आये थे गगन सिधारे बन नक्षक जीवन की आसमर्पित जिससे रहे देश का उचा छत उनकी इसमितियों के आगे हम सब दीप जलाते हैं उनके चरण चिन पर चल कर जीवन सफल बनाते हैं है अनाम गुम नाम अमर जो देश के हो गए नियोच्छावर सभी जवानों और शहीदों नाम तुम्हारे दिवाले सुनलो सुनलो कथा दीपावले की जगमा गाती हुई गाव और गले की रम रम जे रम जे रम ज्रूंझे रम उटोंगे, रम जे रम.